हेलो तो स्वागत है आप सबका टीम सर में बात करने वाले अपना आज के लिए जो मैच यहाँ से रहने वाला है। अब भाई देखो काफ़ी दिन हो गए थे ना इंटरनेशनल मैचेस आए हुए, इंडिया वाले मैच पे ख़त्म हो गए थे, उसके बाद में एकदम इंटरनेशनल मैच के मामले में फ्री है। तो अब अब जो है इंटरनेशनल मैच की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें पहला मैच खेला जाएगा South Africa versus West Indies के बीच में। पहला t20 है और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग मैच है। क्यों? क्योंकि देखो कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिनका नाम बड़े और दर्शन छोटे आज के लिए हो सकते हैं, और कुछ ऐसे हैं जो खेल ही नहीं रहे। ठीक है, काफ़ी सारे मेन खिलाड़ी हैं वेस्ट इंडीज़ की तरफ से भी, जैसे कि वेस्ट इंडीज़ की तरफ से अगर देखा जाए तो अल्जारी जोसेफ हो गए और बाकी और भी है ब्रेंडन किंग वगैरह, और साउथ अफ्रीका की तरफ से मिलर, क्लासन, शमसी, महाराज, ठीक है, ये सब नहीं खेलने वाले हैं। तो आज के लिए खेलेगा कौन, क्या Playing11, क्या स्टैट्स रहेंगे, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। और साथ ही साथ आप वीडियो को आखिर तक देखोगे तो कैसा ऑफर आपके लिए ज़बरदस्त है मेरे पास, जहां भाई आप एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरे पांच टीम आप ज्वाइन कर सकते हो और ज़बरदस्त प्राइस जीत सकते हो। वो भी सोचो एक रुपये में ज्वाइन कर सकते हो, बीच का सेंटेंस रह गया था तो हाँ एक रुपये में ज्वाइन कर सकते हो और साथ साथ गाड़ी भी जीत सकते हो उसी में। अब कैसे होगा क्या नहीं, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस, तो वीडियो को आखिर तक देखते रहना। साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाक से कर लो और शेयर भी कर देना वीडियो को, ठीक है, अपने फ्रेंड्स फैमिली जो भी फैंटेसी खेलते हैं उनके साथ में। अच्छे मैचेस की शुरुआत हो चुकी है। बस एक दिक्कत है कि मैच जो है साढ़े बारह बजे खेला जाएगा, तो ग्यारह बजे सो मत जाना, ठीक है। साढ़े बारह बजे रहेगी मैच की हेडलाइन रात के टाइम। ब्रायन लारा स्टेडियम त्रिनाद पे खेला जाएगा पहला t20। यहाँ पर हो चुके हैं भाई नौ मैचेस, आपको एक ग्राउंड याद आ जाएगा, इतना बताने की ज़रूरत ही नहीं है। याद है t20 world cup का पहला सेमीफाइनल अफगानिस्तान में से साउथ अफ्रीका के बीच में जो खेला गया था वो इसी ग्राउंड पर खेला गया था, और उस मैच का स्कोर तो आप सबको पता ही होगा। वैसे ओवरऑल तो ये रहा है रिकॉर्ड इस ग्राउंड का, नौ में से चार बैटिंग फर्स्ट, पाँच जीते बैटिंग सेकंड। बस इस ग्राउंड की एक दिक्कत है कि भाई डेढ़ सौ से नीचे बहुत स्कोर बने हैं, या तो सीधा एक सौ नब्बे से ऊपर ही ले गए, ठीक है, या फिर ऐसा है कि भाई डेढ़ सौ से नीचे देखने को मिलेगा टोटल। अब आज के लिए कहीं ना कहीं देखो दोनों टीम्स ऐसी है और आ, वो साउथ अफ्रीका अफगानिस्तान वाले मैच को वो आईसीसी ने भी बिल्कुल वो अनसेटिस्फैक्ट्री वाला जो है वो एक होता है ना उनका रेटिंग, वो वाली दी थी, तो हो सकता है अब तक जो पिच है वो थोड़ा ठीक कर दी गई हो, तो 160 165 के आसपास आपको टोटल देखने को मिल सकता है। हालांकि बन यहाँ पर 190 भी सकता है जैसे पहले बना हुआ है, क्योंकि ये सेम ही पिच थी जहाँ पर 150 और 190 बना था, तो वो थोड़ा बैटिंग पर भी डिपेंड है। तो आज के लिए जैसी बैटिंग है 160 165 मेरे को लगता है। बाकी आपको पता है दोनों टीम की बैटिंग इतनी खतरनाक है भाई ये ढाई सौ बना दे, तो वो थोड़ा ओकेजनल चीज़ें होती है। बट आ, बाकी ये 56 पर 10 अफगानिस्तान ऑल आउट हुई थी, साउथ अफ्रीका ने चेज़ कर दिया था। ज़्यादातर विकेट पेसर्स के आते हैं, बट स्पिनर्स को भूल मत जाना, स्पिनर भी यहाँ पर कभी कभार ना बढ़िया कर देते हैं, जैसे चार विकेट, तीन विकेट और आपको तीन विकेट देखने को मिलते हैं। बट एक चीज़ बड़ी यहाँ पर नोटिस करने वाली है कि भाई देखो ऐसा है कि जो स्पिनर्स के विकेट है ना वो पहली इनिंग में है, बट उसके साथ ही साथ फिर एक और चीज़ आ जाती है नोटिस करने लायक, वो क्या कि मैचेस देखो आप युगांडा न्यूजीलैंड पीएनजी न्यूजीलैंड, जहाँ पर जो कमज़ोर टीम उन्होंने पहले बैटिंग की थी तो ऑब्वियसली फिर स्पिनर ज़्यादातर जो थे वो पहली इनिंग में ही विकेट ले पाए, दूसरी टीम के जो स्पिनर थे, जो कमज़ोर टीम थी, उनके स्पिनर विकेट ले नहीं पाए। तो आज के लिए स्पिनर जो है पहली इनिंग ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट रहेंगे, पहली इनिंग के जो स्पिनर रहेंगे, बट सेकंड इनिंग वाले स्पिनर्स भी इम्पोर्टेंट है अगर दूसरी टीम में रहते हैं तो, ठीक है, तो ध्यान रखना। बाकी ग्यारह विकेट स्पिनर के, तैंतीस विकेट हमें पेसर्स के देखने को मिल जाते हैं ओवरऑल, जिसमें ग्यारह स्पिन के पहली इनिंग में, दूसरे में है नहीं। पेसर्स के पहली इनिंग में पच्चीस, दूसरी इनिंग में आठ विकेट है। अब पेसर्स का भी बिल्कुल एकदम सिंपल वही रीज़न रहा है कि भाई जो कमज़ोर टीम वाली थी वो ऑल आउट हो रहे थे यहाँ पर, ठीक है। जैसे पीएनजी आप देखो यहाँ पर नाइन्टी फाइव, अगेन युगांडा चालीस पे दस, पीएनजी की टीम सेवेंटी एट पे टेन, तो वो वाली चीज़ रही थी। बाकी अभी हाल फिलहाल ऐसा रहा है कि यहाँ पर ना जो क्या बोलते हैं वुमेंस कैरेबियन प्रीमियर लीग होती है ना, उसके भी एक दो मैचेस हुए, तो चेजिंग साइड वाली टीम जो थी जो ज़्यादा फेवर में रही थी। अब बाकी आते हैं वेस्ट इंडीज़ की Playing11 के ऊपर, तो यहाँ से हमें देखने को मिल जाते हैं जॉनसन चार्ल्स। हाल फिलहाल रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है, पंद्रह अड़तीस तैंतालीस, बीच में एक दो बार जीरो भी है, बट उसके अलावा स्कोर देखोगे तो forty four sixty nine, definitely grand league के लिए सीवीसी ऑप्शन बनता है। पहले भी साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में अच्छा खेल चुका है। उसके बाद में शाई होप है, अब चूंकि ब्रेंडन किंग तो इंजरी से रिकवर हुआ नहीं है तो उसकी जगह पर अब शाई होप आपको ओपन करते हुए दिखेगा। हाल फिलहाल जो रिसेंट फॉर्म है शाई होप का ठीक ठाक देखने वाला है, वैसे ही कॉम्बिनेशन ना काफ़ी अच्छा बनेगा। एक तरफ हिट और मिस टाइप खिलाड़ी, दूसरी तरफ शाई होप मन मर्जी का खिलाड़ी हालांकि है, कभी कभार तो बहुत तेज़ खेल जाता है, वरना अगर जनरली मैं थोड़ा बात करूँ शाई होप के बारे में तो थोड़ा टिक कर खेलने वाला खिलाड़ी है यहाँ से। बाकी निकोलस पूरन रन देखोगे तो भाई या तो निकोलस पूरन ने एकदम धागा खोल दिया है या फिर पारी की शुरुआत ही नहीं हो पाई है, कुछ ऐसा हाल फिलहाल जो है निकोलस पूरन का रिसेंट फॉर्म रहा है। निकोलस पूरन ना फिलहाल के लिए एकदम क्लियर माइंडसेट के साथ में आता है, चाहे विकेट गिर गए हो भाई दस पे तीन, ये आने के बाद में बहुत ज़्यादा रुकेगा नहीं, शॉर्ट सिलेक्शन इसका वैसा ही रहता है कि भाई मारना है, ठीक है, तो वो वाली चीज़ है निकोलस पूरन के साथ में। जिस दिन किस्मत साथ उस दिन तो फिर बॉल बाउंड्री के बाहर, अदरवाइज फिर ऐसे स्कोर देखने को मिल जाते हैं। बाकी एक चीज़, Nicholas Pooran again South Africa उतना अच्छा नहीं खेलता है, हालांकि इस ग्राउंड पर भी रिकॉर्ड बस ठीक ठाक है, बहुत अच्छा नहीं है, बट मेन चीज़ साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में भी उतना अच्छा नहीं है, ठीक है। बाकी आपको पता है कि निकोलस पूरन या तो आप सीवीसी कर सकते हो, टीम से भी हटाने का रिस्क ले सकते हो, वो वाली चीज़ है। आ, उसके बाद में रोस्टन चेज है, बैटिंग बॉलिंग आपको दोनों करते हुए नजर आ जाएंगे। हाल फिलहाल पिछले तीन चार मैचेस तो उतने अच्छे नहीं रहे, बट उससे पहले विकेट वगैरह इनके नाम जरूर थे। नेक्स्ट फिर शिमरन हेटमायर है, फॉर्म इनकी भी ठीक ठाक ही रहती है, एक थोड़ा हिट और मिस टाइप ही रहते हैं शिमरन हेटमायर भी, बस मेरे को ज़्यादा भरोसा ना इस खिलाड़ी पर रहता नहीं है। बीस, तीस और चवालीस का स्कोर है, उसके अलावा सोलह, पाँच, चार, जीरो, पाँच, छः का स्कोर देखने को मिल जाता है। रोमन पावेल, अरे भगवान भरोसे टाइप प्लेयर लगता है रोमन पावेल, पैंतालीस बनाए थे वैसे रिसेंटली जो मैच खेला था इन्होंने, उसके पहले एक, सोलह, तेरह, चौदह, इक्कीस, सत्ताईस, तो ठीक ठाक स्कोर देखने को यहाँ से रोमन पावेल की तरफ से मिला। रोमन पावेल की तरफ से ना बड़ी पारियाँ जो चालीस, पचास, साठ रन की होती है वो कभी कभार देखने को मिलती है दस पंद्रह मैचेस में एक बार, वरना जनरली या तो ये बीस पच्चीस का राउंड बनाता है, बहुत जल्दी आउट हो जाता है। उसके बाद में ऐसे शर्फिन रदरफोर्ड है, और रिसेंटली उतने ज़्यादा रन तो शर्फिन रदरफोर्ड की तरफ से आए नहीं है, एक मैच में इन्होंने बॉलिंग ज़रूर कराई थी जिसमें एक विकेट निकाला था। रोमारियो शेफर्ड है, डेथ में बॉलिंग डालेगा, विकेट निकालेगा। रिसेंट फॉर्म एकदम ही गजब का रहा है, दो विकेट चार रन एक, चौबीस रन दो, दो रन तीन, दस रन चार और देन अगेन यहाँ से दो विकेट है। और आपको पता है कि रोमारियो शेफर्ड के इवन अगर बैटिंग आ जाती है तो वहाँ पर भी रन वगैरह आने के चांसेस रहते हैं शेफर्ड की तरफ से। और बॉलिंग तो फिर वो आ, या तो शुरुआत में डाल देगा बिल्कुल ही, या फिर बिल्कुल डेथ में आपको बॉलिंग करते हुए दिखेगा। डेथ के ज़्यादा चांसेस है। उसके बाद में यहाँ से अकील हुसैन है, ये शुरुआत में डाल सकता है। हाल फिलहाल रिसेंट फॉर्म अकील हुसैन का भी ठीक ठाक रहा है, जहाँ पर एक दो एक दो विकेट ज़्यादातर रहे और कुछ मैचेस ऐसे भी एक दो जिसमें तीन विकेट भी निकाले। बाकी नई बॉल के साथ में अकील हुसैन बॉलिंग करेगा पावर प्ले में। उसके बाद में एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से माफ़ करना ये, ठीक है, गुदाकेश मोती जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो, तीन और यहाँ से एक विकेट देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट उसके बाद में ओबर्ट मकोय है, लेफ्ट आर्म पेसर। अब ओबर्ट मकोय का वैसे रिकॉर्ड अच्छा है against South Africa. Recent form की बात करें तो कहीं ना कहीं मैकोय वाला और पुरन वाला हाल ना सेम ही देखने को मिलता है कि भाई या तो विकेट निकाल दिए दो दो तीन तीन, अदरवाइज एकदम ही यहाँ से विकेटलेस जो है ओबर्ट मैकोय जाता हुआ दिखा है। बट ज़्यादातर ऐसा है कि विकेट निकाले हैं तो कहीं ना कहीं Obed McCoy as a differential pick आपके लिए ज़रूर बनेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है मैकोय आज के लिए। आ, बाकी इनके बेंच की बात करें, Shamar Joseph recently test match इनके अच्छे रहे थे, बट t20 के मामले में थोड़ा सा यहाँ से ना लोअर साइड दिखा है शमार जोसेफ का जो परफॉर्मेंस है। बाकी फेबियन एलन है, अलिक अथनाजे है, अलिक अथनाजे को खिला सकते हैं टीम, बट दिक्कत ये खिलाएंगे किसकी जगह पर, ठीक है। शेरफेन रदरफोर्ड को बाहर करके आ, हो सकता है टीम में ले ले या रोस्टन चेज की जगह पर, बट चांस थोड़े से उस चीज़ के कम लगते हैं। आ, बाकी नेक्स्ट यहाँ से फिर मैथ्यू फोर्डे आ जाते हैं जो कि right hand bat sorry right arm pace bowling करते हैं। बॉलर अच्छा है काफ़ी और काफ़ी कंसिस्टेंट रहता है मैथ्यू फोर्डे। लास्ट टाइम भी जब आ, क्या बोलते हैं साउथ अफ्रीका और इसका मैच हुआ था ना, साउथ अफ्रीका और वेस्ट इंडीज़ का, तब भी मैंने मैथ्यू फोर्डे की तारीफ़ की थी और ये आते ही एक मैच में तीन विकेट ले गया था। वही एक मैच खेला इसने साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में और तीन विकेट निकाले हुए। मैथ्यू फोर्डे बॉलर अच्छा है, डेफिनेटली अगर टीम में आता है तो आप ग्रैंड लीग वगैरह में रिस्क ले सकते हो उसके ऊपर। तो ये तो हो जाती है वेस्ट इंडीज़ की तरफ से Playing11, जिसमें बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे मैकोय, मोती, अकील हुसैन, रोमारियो शेफर्ड और यहाँ से जो पांचवा बॉलर रहने वाला है वो रहेगा भाई रोस्टन चेज। तो ये रहती है अभी के लिए इनकी जो बॉलिंग वगैरह है। शुरुआत में आपको Akeal Hosein plus Obed McCoy bowling करता हुआ दिख जाएगा, हो सकता है रोमारियो शेफर्ड से भी करा दे। डेथ की अगर बात की जाए तो फिर वहाँ पर आपको रोमारियो शेफर्ड और ओबेड मैकोय देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट आते हैं अब ज़रा आपके ज़बरदस्त ऑफर के ऊपर कि कैसे आप जो है एक आज के लिए एसयूवी गाड़ी जीत सकते हो। आपको करना क्या है, इस मैच के हेडलाइन से पहले आपको ना डिस्क्रिप्शन में जाना है, अभी चले जाना है, कहाँ डेडलाइन का वेट कर रहे हो। तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा My11Circle का लिंक, डाउनलोड कर लेना। और यहाँ पर एक ज़बरदस्त ऑफर क्या है कि आप पाँच टीम ज्वाइन कर सकते हो मेगा ग्रैंड लीग में, वो भी सिर्फ एक रुपये में, ठीक है। पहली बात तो ये। और अब, अब बारी आती है कि मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन तो कर लोगे, आप बोलोगे इतना बड़ा प्राइस नहीं होगा। यहाँ पर वही तो बात है ना कि आप एक रुपये में ज्वाइन भी कर लोगे, आपको प्राइस भी जो है वो जीतने का मिलेगा एसयूवी गाड़ी। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया तरीके से सोचो, एक रुपये में एसयूवी गाड़ी घर के सामने खड़ी हो जाए, पड़ोसी जल्द जल्द मर जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से जीतने का आपके लिए चांस रहेगा और साथ साथ बहुत सारे कैश प्राइजेस भी है साथ में, ऐसा नहीं कि सिर्फ गाड़ी है, गाड़ी में पैसा भी रख के ले जा सकते हो। और बाकी उसके अलावा आपको ना बीस परसेंट का एक्स्ट्रा कैश भी मिल सकता है आपके पहले deposit पर। आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके साथ में कोड भी है लिंक के साथ में, ठीक है, वो कोड यूज़ कर देना आप deposit करते वक्त। और जिनको नहीं समझ में आया कि बीस परसेंट एक्स्ट्रा कैश कैसे, मतलब मानो आप दो सौ रुपये deposit करने जाते हो, बीस परसेंट होता है चालीस रुपये, तो आपके अकाउंट में आएंगे दो सौ चालीस, आप deposit करोगे सिर्फ दो सौ। वैसे ही मान लो आप हज़ार रुपये deposit कर रहे हो, आपके अकाउंट में आएंगे बारह सौ, बीस परसेंट बढ़कर। और साथ ही साथ पंद्रह सौ रुपये का कैश बोनस भी है, तो मिस बिल्कुल नहीं करना, फटाक से जाके जल्दी से डाउनलोड कर लेना, ठीक है, और आपके हिसाब से deposit कर लेना। बाकी आते हैं अब साउथ अफ्रीका की Playing 11 के ऊपर, क्या रहती है इनकी Playing 11। तो यहाँ से आपको जैसे मैंने बताया डेविड मिलर, क्लासन ये सब नहीं खेल रहे, इनको रेस्ट दिया गया है या टीम से बाहर किया गया है वो यही जाने, बट हाँ रेस्ट ही दिया गया है मोस्ट प्रोबेबली। रीजा हेंड्रिक्स आपको देखने को मिल जाते हैं, हाल फिलहाल फॉर्म ठीक ठाक सा रहा है रीजा हेंड्रिक्स की तरफ से, कोई पचास नहीं है, बट हाँ तेईस, दस, चौंतीस, सत्ताईस, सत्रह, उनतालीस एक ठीक ठाक स्कोर देखने को मिला है, तो डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट तो बनते हैं। और रीजा हेंड्रिक्स वैसे ही काफ़ी कंसिस्टेंट खिलाड़ी माना जाता है। रयान रिकल्टन है हिट और मिस टाइप, उधर भी एक हिट और मिस टाइप है, शुरुआत में जॉनसन चार्ल्स और निकोलस पूरन, इधर से देखने को मिलता है रयान रिकल्टन, या तो ये ऐसा स्कोर करता है या फिर eighty nine, one zero three ऐसे स्कोर देखने को मिलता है रिकल्टन की तरफ। रिकल्टन अगर टिक गया ना तीन चार ओवर तो समझो इसकी तरफ से फिर पचास साठ रन बिल्कुल भाई यहाँ से आ सकते हैं, उस तरीके का खिलाड़ी है रियान रिकल्टन। तो एक वो है कि बहुत ज़्यादा रिस्क रहेगा पिक करने में, क्योंकि आपके पास में विकेट कीपर सेक्शन में निकोलस पूरन आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है, आपके पास में शाई होप भी एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, तो फिर कहीं ना कहीं मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, बट हाँ अगर रिस्क लेना चाहो तो रिकल्टन एक अच्छा ऑप्शन है। फिर उस केस में एडन मार्करम है, जिसको हम सी वी सी एक मटेरियल आज के लिए बनने वाला है सी वी सी के लिए। हालांकि रिसेंटली टेस्ट मैच ही खेले, बीच में कोई भी लीग वगैरह जो थी वो मार्करम ने खेली नहीं, जैसे बाकी जो खिलाड़ी थे वो भाई एम एल सी भी खेले, वो यहाँ से एल पी एल भी खेले और बाकी लीग्स भी खेलते हुए दिखे थे, बट मार्करम के साथ में ऐसा नहीं, इसने जो लास्ट मैच खेला था वो वही था जो इंडिया के साथ में था, ठीक है। तो थोड़ा सा टाइम में टेस्ट मैचेस ही हुए हैं, बाकी मार्करम का फॉर्म अब थोड़ा सा पुराना मान सकते हो। बाकी रासी वैन डसन है, इन्होंने अभी G T T twenty Canada खेला था, हालांकि उतना कुछ खास परफॉर्मेंस यहाँ से जो है डसन से देखने को मिला नहीं, जिसमें एक तीस रन की पारी थी, उससे पहले इकतीस, इक्यावन, तीस भी बनाए हुए इन्होंने। Then यहाँ से ट्रिस्टन स्टब्स है, रिसेंटली काफ़ी अच्छी फॉर्म यहाँ से स्टब्स की रही है। अब रन आप बोलोगे भाई इतने इन्होंने बनाए हुए, तो इनका भी वही हाल है कि रिसेंटली स्टब्स ने भी वो कुछ ज़्यादा मैं बोलूँगा कि लीग्स वगैरह में हिस्सा लिया नहीं था, तो स्टब्स का भी जो रिसेंट फॉर्म है थोड़ा सा पुराना है, बट हाँ हाल फिलहाल फॉर्म अच्छी दिखी है स्टब्स की और चांसेस है यहाँ से रन बनाने के स्टब्स के। उसके बाद में डोनोवन फरेरा है, अब फरेरा ने बीच में ना रन बना दिए थे फोर्टी नाइन, तीस और बाईस, बट उसके बाद में अगेन वैसा ही परफॉर्मेंस यहाँ से फरेरा की तरफ से आया। मैं ज़्यादा कंसिडर करता नहीं हूँ डोनोवन फरेरा को लेना, एक्सेप्ट कुछ ग्रैंड लीग टीम में ज़रूर ट्राई कर देता हूँ, ऐसा नहीं कि ईगो के बीच में फरेरा को ग्रैंड लीग में मिस कर दो, ऐसा थोड़ी। स्मॉल लीग के लिए हाँ उतना अच्छा option I don't think Ferreira यहाँ से बनता है, अपने पास में और भी बेहतर ऑप्शन टॉप ऑर्डर में ही देखने को मिल जाते हैं फरेरा से बेहतर।
आ, बाकी उसके बाद में वियान मल्डर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा, मोस्टली बॉलिंग लेके चलना क्योंकि बैटिंग आने के चांसेस भी थोड़े से कम रहते हैं। बाकी अगर आ जाती है तो चांस वो बन, बनेंगे, वो एक एडवांटेज है कि पंद्रह बीस रन यहाँ से बना के जा सकता है। जैसे आप देखोगे दस बीस नौ रन है, फिर सोलह है, फिर तेरह है, तो वैसा कुछ है। बॉलिंग से रिसेंट फॉर्म देखा जाए एक जीरो दो एक zero and then again zero wicket यहाँ से। उसके बाद में यहाँ से है Bjorn Fortuin, left arm orthodox, recently form ठीक ठीक सा रहा है, थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी टाइप की भाई, कुछ मैचेस ऐसे हैं जिसमें विकेट लेस है और कुछ मैचेस ऐसे हैं जहाँ पर वो एक एक दो दो विकेट देखने को मिले, वरना विकेट लेस वाले मैचेस भी है यहाँ पर। देखो ओटनाइल बार्टमैन डेथ में चांसेस है विकेट निकाल सकता है, ठीक है। वैसे ज़्यादातर इसके जो विकेट आते हैं वो डेथ ओवर्स में ही आते हैं। और उसके बाद में लुंगी एनगिडी है, ये नई बॉल के साथ में डालेगा, थोड़े से मेरे को चांस कम लगता है लुंगी एनगिडी के लिए भी कि शुरुआत में विकेट ले, बट हाँ मिड ओवर में अगर कोई स्पेल डालता है फिर डेथ में आता है तो वहाँ पर I think कि एक विकेट निकालने के चांस बनेंगे। और उसके बाद में यहाँ से नेक्स्ट है कौन, Nandre Burger, left arm pacer, अच्छी पेस के साथ में डालेगा, ये भी शुरुआत में आपको बॉलिंग करता हुआ नजर आ जाएगा। और नांद्रे बर्गर या तो बहुत अच्छी लाइन लाइन डालता है या ऐसी लाइन लाइन डालेगा कि इसको छः बॉल पे छः छक्के मार देगा चार्ल्स, ठीक है, वो वाली चीज़ है। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक सा देखने को मिला है नांद्रे बर्गर की तरफ से। बाकी चांसेस है कि टीम नांद्रे बर्गर को ना खिला के लिजार्ड विलियम्स को भी मौका दे सकती है, जिनका रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा ख़राब है पिछले सात आठ मैचेस में। बाकी पैट्रिक क्रूगर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है। उसके बाद में केविन मफाका, हाँ ये वही है वो बच्चा जिसको अभिषेक शर्मा और उसने ट्रेविस हेड ने भूत बना दिया था मार मार के आईपीएल में। Kwena Maphaka left arm pacer, recent form यहाँ पर इनका जो है वो ठीक ठाक सा देखने को मिल जाता है, एक एक विकेट है, चांस थोड़े से कम है हालांकि खेलने के। और उसके बाद में इनके पास में जैसन स्मिथ भी है, बैटिंग करते हैं और रिसेंट फॉर्म not out ज़्यादातर गया है, ये रन भी बनाए हालांकि fifty one thirty forty one nineteen twenty eight। आते हैं ज़रा आगे निकल कर अपने भाई यहाँ से वेन्यू, तो पाँच में से तीन जीत रखे हैं वेस्ट इंडीज़ ने और दो मैचेस हारे हैं। साउथ अफ्रीका ने वो सेमीफाइनल जो एक था वही खेला है और वो इन्होंने जीता हुआ है। अब इस ग्राउंड पर रनों की बात की जाए, चार्ल्स का है पच्चीस का एवरेज, पंद्रह इनिंग में रन है three seventy five. Nicholas Pooran अठारह इनिंग में थ्री फोर्टी सेवन रन है बीस के एवरेज के साथ में। शिमरन हेटमायर चौदह मैच तीन सौ उन्नीस रन, उनतीस का एवरेज इनका रहता है। और उसके बाद में बारी आती है रोस्टन चेज की, ग्यारह मैच में दो सौ उनतालीस रन है, छब्बीस का एवरेज है। एवरेज किसी का भी ज़्यादा कुछ खास है नहीं वैसे इस ग्राउंड पर। और रोवमैन पॉवेल है पंद्रह मैच में दो सौ चौदह रन है, मात्र पंद्रह के एवरेज के साथ में। शरफिन रदरफोर्ड बारह मैच में दो सौ दस रन है, इनका एवरेज उन्नीस का है। शाई होप नौ मैच में दो सौ तीन, इनका एवरेज पच्चीस का देखने को मिलता है। तो बहुत ज़्यादा कोई अच्छा एवरेज किसी का नहीं है, बस वो बात है कि एक्सपीरियंस निकोलस पूरन, चार्ल्स और यहाँ से कहाँ गया वो हेटमायर वगैरह को खेलने का काफ़ी ज़्यादा है इस ग्राउंड पर। नेक्स्ट बात की जाए बॉलर सेक्शन की, अकील हुसैन पंद्रह मैच सोलह विकेट, रोस्टन चेज बारह मैच में चौदह विकेट है। शेफर्ड की बात की जाए भाई ग्यारह मैच में दस विकेट शेफर्ड के नाम भी है। और ऐसा है कि स्पिनर आपको यहाँ पर दिख जाते हैं, जैसे मोती है, चेज है, उसके बाद अकील हुसैन है। हाथ उठता ही नहीं यार मेरे एक्सीडेंट होने के बाद में।
ओबेड मैकोय है और यहाँ से आठ मैच में आठ और मोती के नाम परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेहतर रहा है, जहाँ पर उसने चार मैच में आठ विकेट निकाले हुए हैं इस ग्राउंड पर, ठीक है। इवन मोती का सेम ही रिकॉर्ड है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका भी, चार मैच में आठ विकेट। हेड टू हेड की बात की जाए, यहाँ है थोड़ी सी कांटे की टक्कर, तेईस मैच में से अब तक हो चुके हैं, जिसमें से कि तेईस सॉरी बारह जीते हैं साउथ अफ्रीका ने और ग्यारह जीते हैं वेस्ट इंडीज़ ने। वेस्ट इंडीज़ चाहेगी थोड़ा बराबरी पर आ जाए ये वाला मैच जीत के। आ, बाकी रीजा हेंड्रिक्स 14 इनिंग्स 470 रन, हेड टू हेड तो एवरेज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है 33.57 का, उनसे भी बेहतर फिर मार्करम आठ मैच में 269 रन 53.80 का एवरेज, ध्यान रखना वैसे आठ में से तीन बार नोट आउट भी है तो एवरेज थोड़ा सा बढ़ा हुआ भी है। नेक्स्ट चार्ल्स है सात मैच में 255 रन 36 के एवरेज के साथ में। रासी वंडर डसन है नौ मैच में 238 रन है 34 का एवरेज यहाँ पर भी है। रोस्टन चेज ने पाँच मैच में भाई 161 रन बना रखे हैं 80 के एवरेज के साथ में। हालांकि एवरेज इसलिए ज़्यादा है क्योंकि पाँच में से तीन बार नोट आउट है, बट हाँ रोस्टन चेज पाँच मैच में 161 रन, ये डेफिनेटली एक अच्छी चीज़ है। और निकोलस पूरन नौ मैच में 143 आप देखोगे तो मात्र 15 का एवरेज है और हाईएस्ट स्कोर भी जो है वो सिर्फ और सिर्फ 41 है निकोलस पूरन का अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। तो या तो निकोलस पूरन आज के लिए बहुत अच्छा कर देगा या मोस्ट प्रॉब्ली चांसेस है कि 10 से नीचे ही आउट होता हुआ दिख जाए। और जब भी पूरन आएगा ना बैटिंग करने, चांसेस है कि मार्करम आपको बॉलिंग करता हुआ दिखे। मार्करम बड़ा परेशान करते हैं पूरन को। और ओवरऑल अगर मैं रिकॉर्ड की बात करूं तो उसमें भी 19 बॉलों में तकरीबन ग्यारह ही रन जो है मार्करम ने दिए हैं अगेंस्ट निकोलस पूरन, उसमें भी एक बार आउट भी किया हुआ है। और रोमारियो शेफर्ड चार मैच में 114 रन है 57 के एवरेज के साथ में। एक तो शेफर्ड, एक रोस्टन चेज ने रन जो है वो काफ़ी अच्छे बना रखे हैं, इवन जॉनसन चार्ल्स के भी ठीक ठाक है। नेक्स्ट अगर बात करें बॉलिंग सेक्शन की, मैकोय नौ मैच 14 विकेट्स है, लुंगी एनगिडी आठ मैच में नौ विकेट के साथ में, उसके बाद में गुदाकेश मोती चार मैच और आठ विकेट इनका यहाँ पर भी है। रोस्टन चेज के नाम भी चार मैच में भाई देखो ऐसा ही पाँच विकेट्स हमें देखने को मिल जाते हैं। हालांकि आज के लिए बस रोस्टन चेज के लिए ऐसा है कि सामने ज़्यादातर आपको लेफ्ट हैंड बैटर नहीं देखने को मिलते हैं, जैसे पहले तो डिकॉक हो गए, मिलर हो गए, सब देखने को मिलते थे, बट अभी ऐसा कुछ है नहीं, ज़्यादातर आपको राइट हैंडर्स ही देखने को मिलेंगे। उसके बाद में बार्टमैन है एक मैच तीन विकेट, मैथ्यू फोर्डे एक मैच तीन विकेट और शमार जोसेफ तीन मैच में तीन विकेट के साथ में। तो ये रहता है आज के लिए जो भाई पूरा head to head leader, venue leader, सारी चीज़ें, किसके रिकॉर्ड अच्छे हैं किसके नहीं। एक बार प्लेयर बैटल और देख लेते हैं तो रायन रिकल्टन जो है वो मैकोय के सामने दो बार आउट हो चुका है, जहां मैकोय नई बॉल के साथ में बॉलिंग करेगा। और रीजा हेंड्रिक्स अगेंस्ट मैकोय दो बार आउट हो चुका है, रासी वन डसन अगेंस्ट मैकोय दो बार आउट हो चुका है, दो ही बार गुदाकेश मोती ने भी आउट किया हुआ है। और एडन मार्करम को रोमारियो शेफर्ड ने दो बार आउट किया, बट उनतालीस बॉल में 58 रन बनाकर, जो कि I don't think कोई खराब रिकॉर्ड है। इधर से एलन है जो एनगिडी के सामने दो बार आउट हो चुका है। नेक्स्ट अगर बात की जाए अपनी My11Circle की टीम की, आ, तो वो और देख लेते, बाकी My11Circle भूलना मत, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डाउनलोड कर लेना और फटाफट से जाके मेगा ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लेना।
बाकी शाई होप और निकोलस पूरन हो जाते हैं हमारे पास में विकेट कीपर सेक्शन में। Johnson Charles, Tristan Stubbs, Hendricks को पिक किया हुआ है। हेंड्रिक्स यहाँ पर कोई मैं बोलूँगा बहुत एक मस्ट पिक नहीं है, तो अगर रिप्लेस करना चाहो तो ऑलराउंडर सेक्शन में इस किसी खिलाड़ी को लेकर आप स्टब्स को हटा सकते हो। बाकी मार्करम हो गया, एनगिडी, नांद्रे बर्गर, उसके बाद ओटनाइल बार्टमैन, मैकोय और अकील हुसैन को यहाँ से रखा हुआ है, जिसमें कैप्टन किया हुआ है मार्करम, क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा इस वजह से। और वाइस कैप्टन मैंने किया यहाँ से ओटनाइल बार्टमैन, थोड़ा सा रिस्क लिया है। बाकी अगर सेफ जाना हो वाइस कैप्टन के उसमें तो रीजा हेंड्रिक्स है आपके पास में, निकोलस पूरन एक जो बहुत कॉमन कैप्टन वाइस कैप्टन है आज के लिए। और अगर थोड़ा सा ओटनाइल बार्टमैन के ऊपर रिस्क ना लेके किसी और के ऊपर लेना हो तो फिर I think Johnson Charles फिर यहाँ से एक ऑप्शन बन जाता है। तो ये जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। भाई अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ हो तो फटाफट से कर दो। और बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।